Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 10 अगस्त 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। आज के सेशन में बहुत ज़्यादा डिले हो गया है, लेकिन हम इसे कंटिन्यू करते हैं। हमारा first article type Ibn supernova के बारे में है। आप इसे शॉर्ट में एस एन ई बोल सकते हैं। हाल ही में साइंटिस्ट की एक टीम ने फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को डेसिफर किया है एक बहुत ही रेयर क्लास ऑफ सुपरनोवा को, जिन्हें टाइप इब्न सुपरनोवा कहा जाता है। देखिए, आसमान की ओर जब भी इंसानों ने देखा तो हमें रात के समय में मिले बहुत सारे तारे, और इन तारों को देखकर हमें हमेशा से आश्चर्य होता था। कई सारे लोग ये मानते थे कि जो तारों की गति है या उनकी लोकेशन है उससे इंसानों के जीवन पे प्रभाव पड़ता है। इसीलिए आज कल भी हमसे ये कह दिया जाता है कि तुम्हारे सितारे कभी बदलेंगे तो तुम्हारे जीवन में भी बदलाव आएगा, तुम भी कुछ अच्छा करोगे। ऐसा ही एक फिजिशियन और एस्ट्रोनॉमर हुआ करता था इब्न सीना। वो पर्शियन ओरिजिन का एक एस्ट्रोनॉमर हुआ करता था। वो टॉलेमी की जो किताब है उस पर एक कमेंट्री लिख रहा था। तो अक्सर वो जो तारे हैं उनको देखा करता था, उनके अकाउंट्स मेंटेन किया करता था। बात 1006 एडी की है, जब उसे आसमान में अचानक से एक बहुत ही चमकदार तारा दिखता है। वो देखकर बहुत ही आश्चर्य में आता है, क्योंकि वो जो तारा था वो बहुत ज़्यादा चमकदार था। आज आपको आसमान में अगर कोई सबसे चमकदार तारा दिखता है, that is Venus. Exactly वो तारा नहीं है, वो एक ग्रह है, हमें पता है, लेकिन वही सबसे ज़्यादा चमकदार होता है। वो वीनस से भी ज़्यादा चमकदार था। वो उस तारे को बहुत लंबे समय तक देखता रहा, उसके बारे में चीज़ों को लिखता रहा। शुरू में वो तारा हरे रंग का दिखता था, बाद में वो सफ़ेद रंग का कन्वर्ट हो गया और लगभग 3 महीनों तक वो तारा आसमान में रहा और फिर अचानक से गायब हो गया, धीमे धीमे गायब हो गया, फेड हो गया। तो इब्न सीना ने इस तारे के बारे में लिखा। अभी कुछ समय पहले की बात है, साइंटिस्ट को उस तारे के कुछ रेमिनेंट मिले जो वहां पे उसी लोकेशन पे पड़े हुए थे, और जब उसे साइंटिस्ट ने एनालाइज किया तो ये पता चला कि एग्जैक्टली वो कोई तारा नहीं था, रेदर वो एक सुपरनोवा एक्सप्लोजन था, और सुपरनोवा एक्सप्लोजन में एक तारा खत्म हुआ था। वो सुपरनोवा एक्सप्लोजन था जो 3 महीने तक आसमान में चमकदार तरीके से चमकता रहा, जिसे इब्न सीना ने देखा और रिकॉर्ड किया। तो इस प्रकार के जो एक्सप्लोजन्स रहे या जो इस प्रकार का सुपरनोवा क्रिएट होता है उसे इब्न सुपरनोवा कैटेगरी में डाल दिया जाता है। एग्जैक्टली पता ऐसे चला कि जो सुपरनोवा एक्सप्लोजन के रेमिनेंट्स बचे हुए थे वो लगातार एक्सपेंड कर रहे थे। लगभग 40 लाइट ईयर की लोकेशन में वो फैले हुए थे, अर्थ से 700 लाइट ईयर्स की दूरी पर। तो उन्होंने एक उनके एक्सपेंशन की एक गति होती है, एक स्पीड होती है, तो उससे उन्होंने एनालाइज किया कि आखिर ये एक्सपेंशन अगर इतना हो गया है, इतना क्वांटिटी ऑफ मास इसमें है, तो एक्सपेंशन कब स्टार्ट हुआ होगा। तो जो उन्हें डेट्स मिली that was 1006 AD. तो उन्हें समझ में आया कि ये वही समय है जब इब्न सीना ने इस प्रकार के तारे का जिक्र किया था। तो उन्हें समझ में आ गया कि ये कोई तारा वारा नहीं था, ये एक सुपरनोवा एक्सप्लोजन था। तो वहीं से ये कैटेगरी निकलती है सुपरनोवा एक्सप्लोजन्स की। सुपरनोवा एक बहुत ही एनर्जिक, एनर्जेटिक एक्सप्लोजन होता है। देखिए, जो एक तारा होता है उसके अंदर एनर्जी जनरेट होती है, जो उसके पास हीलियम होता है उससे।
जो न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा होता है, हाइड्रोजन से हीलियम बनता है, उससे एनर्जी निकलती है। अल्टीमेटली कभी ना कभी हाइड्रोजन खत्म हो जाएगा, हीलियम बनने की प्रक्रिया भी खत्म हो जाएगी और एनर्जी भी खत्म हो जाएगी। तो वो तारा खुद के ऊपर ही गिर जाता है और एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होता है। उसी एक्सप्लोजन को सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहा जाता है। उस एक्सप्लोजन के बाद वो जो तारा है वो अपनी मोस्ट ऑफ द लाइट खो देता है, उसका मास भी बहुत श्रिंक हो जाता है, ग्रेविटी बहुत बढ़ जाती है और वो एक व्हाइट ड्वार्फ में कन्वर्ट हो जाता है। व्हाइट ड्वार्फ की जो एनर्जी है वो कुछ समय तक बनी रहती है, धीमे धीमे वो फेड होकर खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार का जो तारे का एक्सप्लोजन होता है जिसके बाद वो तारा खत्म हो जाता है, उसे सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहते हैं। तो जो इब्न सुपरनोवा ये टाइप है, इसमें तारों ये जो एक्सप्लोजन होता है उसके चारों ओर एक रिंग जैसी बन जाती है। ये इसकी एक स्पेसिफिकेशन है, एक कैरेक्टरिस्टिक है। तो जो टाइप इब्न सुपरनोवा होता है बहुत ही रेयर क्लास का सुपरनोवा है, जो स्ट्रिप्ड इन्वेलप्ड सुपरनोवा होता है, जैसा कि आप इसे एक इमेज में भी देख पा रहे हैं, एक स्ट्रिप्ड इन्वेलप या एक सर्किल आपको यहाँ पे दिखता है, ठीक है, जहां पे उसके सेंटर में आपको हीलियम रिच सर्कमस्टेलर मीडियम मिलता है, एक मैटर होता है जिसमें हीलियम बहुत बड़ी मात्रा में होता है। ये बहुत ही यूनिक होते हैं और हाल फिलहाल में जो हमें कैरेक्टरिस्टिक्स मिले हैं इस सुपरनोवा के, इसके माध्यम से हमें कई अन्य प्रकार का वो जो सुपरनोवा का एनवायरनमेंट होता है आसपास का, उसकी डेंसिटी, वेलोसिटी, कंपोजिशन, उसके बारे में हमें जानकारी अच्छी मिल जाएगी। ये सुपरनोवा नॉर्मल सुपरनोवा एक्सप्लोजन्स की तुलना में ज़्यादा ल्यूमिनस होते हैं, ज़्यादा चमकदार होते हैं और वो एक जैसी एनर्जी एमिट करते हैं। तो इस प्रकार की स्टडी में भी उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के पता हो जाने के बाद हमें और अच्छी जानकारी मिलेगी। उम्मीद करते हैं आपने इसके बारे में समझा जाना। हमारा next article him drone अथॉन प्रोग्राम के बारे में है। बड़ा ही रिदमिक है ना ये, हिम ड्रोन अथोन। इंडियन आर्मी ने कोलैबोरेट किया है ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के साथ हिम ड्रोन अथोन प्रोग्राम के लिए। देखिए, ड्रोन्स का प्रचलन दुनिया भर में बहुत तेजी से बढ़ रहा है। ड्रोन्स का इस्तेमाल सिक्योरिटी पर्पसेस से बहुत लार्जली किया जा रहा है, लेकिन इंडिया की ड्रोन इंडस्ट्री अभी भी उतनी स्पीडली डेवलप नहीं हो रही है। इंडियन आर्मी को बहुत हाई क्वालिटी ड्रोन्स की आवश्यकता है अलग अलग फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए। दैट्स वाई इंडियन आर्मी ने कोलैबोरेट किया ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के साथ। इस प्रोग्राम का फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव ये है कि हम जो अपॉर्चुनिटीज इंडियन ड्रोन इकोसिस्टम में हमारे पास अवेलेबल हैं, हम उसे कैटलाइज करें और path breaking drone capabilities develop करें। हम बहुत अच्छी क्वालिटी के ड्रोन्स बनाएं जिनका इस्तेमाल हम फ्रंट लाइन ट्रूप्स के लिए कर सकें, सोल्जर्स के लिए कर सकें। क्या फीचर्स होंगे इस प्रोग्राम के? हमें ऐसे ड्रोन्स डेवलप करने हैं जो लॉजिस्टिक्स का काम कर सकें, सामान को हाई एल्टीट्यूड यानी कि पहाड़ी इलाके में एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकें। दूसरा, हमें ऑटोनॉमस सर्विलांस के लिए भी, सर्च एंड रेस्क्यू के लिए भी ड्रोन चाहिए जो जानकारी इकट्ठा कर सके, देखते रहें कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं है। और हमें बहुत ही छोटे ड्रोन चाहिए जिन्हें आप माइक्रो या नैनो ड्रोन्स कह सकते हैं, जो फाइटिंग के समय में एक जो बिल्डअप एरिया है वहां पर निगरानी कर सकें, असिस्ट कर सकें आर्मी को। तो हमें इस टाइप के ड्रोन्स चाहिए और इसीलिए प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। प्लान ये है कि इंटरेक्शन होगा, आइडिएशन होगा, नए नए आइडियाज आएंगे user, development agencies and academia के बीच में कि कैसे बनाएं अच्छे ड्रोन्स। जो डेवलपमेंट एजेंसीज है वो ऑपरेशन लोकेशंस पे जाएंगी, अगर बॉर्डर एरिया है तो वहां पे जाके देखेंगे कैसा टेरेन है, किस प्रकार का ड्रोन चाहिए, फिर उसकी सप्लाई करेंगे और ऑन ग्राउंड ट्रायल्स भी करेंगे, एक्चुअल कंडक्ट कैसे होगा, कैसे उनको ऑपरेशनलाइज किया जाएगा, उसको भी अच्छी तरीके से तैयार किया जाएगा। तो ये तो इस प्रोग्राम का पूरा फंक्शन रहेगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक्सरसाइज वज्र प्रहार के बारे में है। ये Indo US joint special force exercise है, एक्सरसाइज वज्र प्रहार। यहाँ पे India और यूएस की जो स्पेशल फोर्सेस हैं वो आपस में इंटरैक्ट करती हैं। इस बार का हो रहा है बखलो हिमाचल प्रदेश में। स्पेशल फोर्सेस की एक्सरसाइज है, एक बार यूएस में होती है, एक बार India में होती है। 2010 से चल रही है, पहली बार 2010 में हुई थी। दोनों जो देशों के स्पेशल फोर्सेस हैं वो बेस्ट प्रैक्टिसेस को एक दूसरे को शेयर करते हैं ज्वाइंट मिशन में, ताकि वो अच्छी कैपेबिलिटी दिखा सकें और टैक्टिक्स शेयर कर सकें। सिग्निफिकेंस यही है कि देखिए टेक्निकल ग्राउंड पे India का काफ़ी अच्छा बॉन्ड रहा है स्पेशल फोर्सेस को लेकर यूएस के साथ, तो हम उसे कैटलाइज करते हैं, एक दूसरे के एक्सपीरियंसेस को अटेन करते हैं। India यूएस के बीच में कुछ और भी एक्सरसाइजेज होती हैं। एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास आर्मी के बीच में, कोप India एयरफोर्स के बीच में, रेड फ्लैग ये यूएसए की मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, एयर एक्सरसाइज है जिसमें India भी पार्टिसिपेट करता है, मालाबार एक्सरसाइज जिसमें India यूएसए और जापान होते हैं और कई बार किसी अन्य कंट्री को भी इन्वाइट कर लिया जाता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पॉर्क्यूपिन स्ट्रेटजी के बारे में है या पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी के बारे में है। चाइना बहुत एग्रेसिव है। अभी हाल फिलहाल में एक मामला चल रहा है, मैं भी आप जानते भी हूँ कि ये देखिए ये चाइना है और ये है ताइवान। ताइवान जो है वो एक आइलैंड कंट्री है जिसे चाइना अपना पार्ट बताता है और जो भी कंट्रीज वन चाइना पॉलिसी मानते हैं वो भी ताइवान को चाइना का ही हिस्सा मानते हैं, इंक्लूडिंग India. तो चाइना बहुत फ्यूरियस हो जाता है अगर ताइवान के साथ कोई भी इंडिपेंडेंट रिलेशन स्टैब्लिश करने की कोशिश करे। अभी यूएसए का जो हाउस है, यानी कि जो उनका लोअर हाउस है, उसकी स्पीकर नैन्सी पेलोसी वहां की विजिट पे गई। चाइना बहुत नाराज हो गया। पहले तो उसने ये तक धमकी दी कि अगर उनका शिप आएगा, उनका जो प्लेन आएगा वो उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे, उड़ा देंगे, मिसाइल मार देंगे। काफी थ्रेट्स के बावजूद नैन्सी पेलोसी वहां पहुंच गई। ताइवान में उनकी जो एंट्री होती है इससे चाइना नाराज तो हुआ, लेकिन वो बहुत एग्रेसिव नहीं कर पाया। उसने बहुत मैसिव स्केल पे मिलिट्री एक्सरसाइज करनी शुरू कर दी ताइवान के चारों ओर, एक तरीके से ताइवान को इनसर्कल कर लिया ताकि ताइवान थ्रेट फील करने लगे। उस बीच में एक बात निकल के आई कि अगर चाइना ताइवान को अटैक कर देता है ऑन द ग्राउंड, कि यूएस की जो हाउस की स्पीकर है नैन्सी पेलोसी वो वहां पर क्यों गई, जैसा कि उसने बोला कि वो अटैक भी कर सकता है, वो अक्सर बोलता रहता है, तो क्या ऑप्शंस हैं ताइवान के पास? क्या ताइवान खुद को डिफेंड कर पाएगा चाइना जैसी बहुत ही बड़ी और पावरफुल कंट्री से? तो चाइना के अगेंस्ट में ताइवान एक पॉलिसी या एक डॉक्ट्रिन फॉलो करता है, that is porcupine doctrine. Porcupine doctrine को प्रपोज किया गया था 2008 में US naval war college research के एक प्रोफेसर विलियम एस मरे के द्वारा। जो पॉर्क्यूपाइन है वो एक प्रकार का जीव होता है जिसके पास शेल्स होती हैं, एक कवच होता है जिसमें कांटेदार पिन नुमा स्ट्रक्चर्स निकले होते हैं। अगर कोई भी जानवर उनको अटैक करना चाहता है तो वो ये जो फर्स हैं उसको बाहर कर देते हैं, जो बहुत नुकीले होते हैं, फिर उस जानवर के लिए इन्हें अटैक कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और अगर कोई जानवर उसके बावजूद इनको मारना चाहे तो उसे बहुत ही पेन फील करना पड़ेगा, बिकॉज ये जो इसके फर हैं, जो नुकीले फर हैं, वो उसके मुंह में, उसके शरीर में धंस जाएंगे। तो अगर वो इनको मार भी दे तो उसे बहुत नुकसान हो जाएगा। हो सकता है उसके खुद की बॉडी पे बहुत सारे घाव हो जाएं और वो उनसे सर्वाइव ही ना कर पाए। मतलब कुल मिला के अगर आप किसी पॉर्क्यूपाइन को मारना चाहते हैं, कोई जीव उसे मारना चाहता है, तो पहली बात तो वो उसे मार नहीं पाएगा, और अगर वो मार भी पाया तो वो खुद भी नुकसान सहेगा, उसे खुद भी मैसिव लॉस होगा। तो पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी का इतना सा मतलब तो आप समझ गए होंगे कि अगर चाइना अटैक करता है और ताइवान ने पॉर्क्यूपाइन डॉक्ट्रिन ऑप्ट कर रखा है तो पहली बात तो वो सक्सेसफुल नहीं होगा, और अगर वो हो भी गया तो उसे खुद को बहुत लॉस हो जाएगा। चाइना ताइवान के बीच में एक असिमेट्रिक वॉरफेयर सिचुएशन है। चाइना बहुत ताकतवर है, ताइवान कुछ भी नहीं उनके सामने। तो ये जो पॉर्क्यूपाइन डॉक्ट्रिन होता है, इसमें एक कंट्री अपनी खुद की स्ट्रेंथ को एक्सप्लॉइट नहीं करता, बल्कि सामने वाले की वीकनेस को एक्सप्लॉइट करता है कि उनकी क्या वीकनेस है। हमें पता है कि ताइवान एक आइलैंड कंट्री है, तो उन्हें शिप्स के माध्यम से जाना होगा या फिर वो मिसाइल्स वगैरह से अटैक कर सकते हैं। तो इसके लिए ताइवान क्या फोकस करता है अपनी पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी में? वो अपने डिफेंस को तीन लेयर पे बिल्ड करने की कोशिश करते हैं। इसमें यह होता है कि अगर सामने वाला एनिमी कंट्री अटैक करता है तो वो डिफीटेड नहीं होंगे, अगर डिफीट उनको मिलती भी है तो बहुत कॉस्ट या रिस्क बेयर करनी पड़ेगी सामने वाली कंट्री को। तीन लेयर इसमें ऑप्ट करता है ताइवान। पहला लेयर होता है इंटेलिजेंस एंड रिकॉनिसेंस का। इंटेलिजेंस गैदर करो, जानकारियां इकट्ठा करते रहो और उन्हीं जानकारियों के बेसिस पे खुद को प्रिपेयर रखो। दूसरा, गुरिल्ला वॉरफेयर, समंदर में आप छुपकर अटैक करिए सबमरीन्स के माध्यम से, वॉरफेयर जो शिप्स हैं उनके माध्यम से, और उन्हें डिस्ट्रॉय करिए। इसके लिए उन्हें सोफिस्टिकेटेड एयरक्राफ्ट्स मिलते हैं यूएस से भी। और तीसरा होता है कि आप अपनी ज्योग्राफी और डेमोग्राफी का इस्तेमाल करिए, जैसे कि आइलैंड। अगर आइलैंड है तो शिप्स के माध्यम से जमीन पर एंटर करेंगे तो जो कोस्टल एरिया है वहां पर वो बहुत सारे माइंस बिछा के रखते हैं कि आप वहां पर अगर अटैक कर देंगे तो जैसे ही आप एंटर करेंगे बहुत सारे ब्लास्ट होंगे और आपको बहुत ज्यादा नुकसान होगा। तो बिल्कुल इसी स्ट्रेटजी से खुद को तैयार करता है ताइवान। चाइना के पास मिलिट्री सुपीरियॉरिटी है ताइवान के ऊपर, दैट्स ओके, लेकिन चाइना अपने एक्यूरेट और प्रिसाइज वेपन सिस्टम के माध्यम से भी ताइवान को बहुत इजीली टारगेट नहीं कर पाएगा। हालांकि वो लगातार इस बात को लेकर इंटेंशन शो करता रहता है कि वो ताइवान को रीयूनाइट करेंगे, चाइना का हिस्सा बना लेंगे, but that will not be an easy task, क्योंकि ताइवान पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी फॉलो करता है और अब आप इसके बारे में जानते भी हैं। हमारा next article Indian virtual herbarium के बारे में है। बहुत सारे प्लांट्स होते हैं, फ्लोरा होता है, उनका हमारे पास डेटा बेस हो तो बहुत आसानी हो जाएगी उनके बारे में रिसर्च करने को लेकर। तो इंडियन वर्चुअल हर्बेरियम तैयार किया गया है। ये एक डेटाबेस है, एक ऑनलाइन डेटाबेस है जिसे बोटेनिकल सर्वे ऑफ India ने तैयार किया है। इसमें बहुत सारे प्लांट्स का पूरा डेटा तैयार किया गया है। Ministry of Environment Forest and Climate Change के एम्बिट में ही इसे प्रिपेयर किया गया है।
इसमें जो स्पीसीज हैं उनका scientific name, collection locality, collection data, collector का नाम, बारकोड नंबर, ये सब दिया गया रहता है। इसे आप स्टेट वाइज भी सर्च कर सकते हो। तो इससे जो रिसर्चर्स हैं उनके बहुत मदद मिल जाएगी और वो आसानी से कुछ एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो कर पाएंगे। हमारा next article Great Barrier Reef के बारे में है। Australian Institute of Marine Sciences की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पिछले 36 इयर्स में हाईएस्ट लेवल में जो कोरल रिकवरी हुई है, कोरल कवर जो है वो हाईएस्ट लेवल पे रहा है, उसे रिकॉर्ड किया गया है नदर्न और सेंट्रल पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट बैरियर रीफ में। देखिए ये ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया के ईस्टर्न कोस्ट पे एकदम एक रीफ का स्ट्रक्चर आपको मिलेगा जो कि बहुत ही लंबा है और उनके कोस्टल रीजन से फैलता हुआ जाता है, that is Great Barrier Reef. ये दुनिया का सबसे लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट कोरल रीफ माना जाता है जो ऑस्ट्रेलिया में लोकेटेड है। 1981 में इसे ये दुनिया का पहला रीफ इकोसिस्टम था जिसे यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज किया। यहाँ पे 400 टाइप्स के कोरल, 1500 स्पीसीज फिशेस की और 400 जो मॉलस्क हैं यानी कि जो सीप वगैरह होती हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, कोरल रीफ क्या होता है? ये इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं, ये एक प्रकार के बहुत ही छोटे मरीन जीव होते हैं जो अकशेरुकी होते हैं, जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, इनमें स्पाइन नहीं होता। ये लार्जेस्ट लिविंग स्ट्रक्चर तैयार करते हैं प्लेनेट पे कोरल रीफ के फॉर्म में, जहां पे कोरल्स होते हैं। ठीक है, कोरल रीफ एक अंडर वाटर इकोसिस्टम है जो रीफ बिल्डिंग कोरल्स के वजह से तैयार होता है। होता क्या है कि उनके पास एक स्केलेटन होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, उसके भीतर ही कोरल्स रहते हैं। जब कोरल मर जाता है तो ये जो कैल्शियम कार्बोनेट का स्ट्रक्चर है ये ढह जाता है और वहां पर वो एक लेयर तैयार कर लेगा, उसके ऊपर और कोरल्स जो हैं वो मरेंगे तो कैल्शियम कार्बोनेट वो इकट्ठा होता चला जाएगा। तो ऐसे एक स्ट्रक्चर कैल्शियम कार्बोनेट का तैयार हो जाता है। ठीक है, तो ये कोरल रीफ बन जाता है। अब जो कोरल्स की कॉलोनीज हैं वो इकट्ठा रहती हैं, तो ये रीफ बहुत टाइम टू टाइम डेवलप होता रह रहा है उनके जो स्केलेटन्स हैं उनकी मदद से। कोरल ब्लीचिंग एक मैकेनिज्म है। इसमें क्या होता है, जो कोरल्स होते हैं वो इन्वर्टिब्रेट्स हैं, काइंड ऑफ एनिमल्स हैं, माइक्रो एनिमल्स हैं, वो अपना खाना खुद नहीं बना पाते, तो वो जगह देते हैं एल्गी को। एल्गी उनके ऊपर आता है और वो सनलाइट में खाना बनाता है और उसी खाने को इस्तेमाल करते हैं ये कोरल्स। तो उनके बीच में एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है। एल्गी उनको रहने के लिए बेस देता है, कोरल्स एल्गी को रहने के लिए बेस देते हैं और जो एल्गी है वो खाना बनाता है जिसका इस्तेमाल कोरल्स करते हैं। तो इस तरीके से अगर धीमे धीमे कोई सिचुएशन चेंज हो गई, जैसे समंदर का पानी गंदा हो गया, टेम्परेचर बढ़ गया, तो एल्गीज मरने लग जाते हैं, एल्गीज खत्म हो जाते हैं। तो जब एल्गीज खत्म हो जाते हैं तो जो कोरल्स का कलर होता है बहुत ही वाइब्रेंट कलर के होते हैं एल्गीज, तो इसी वजह से कोरल्स कलरफुल दिखते हैं। जब एल्गीज हट जाते हैं तो उनका जो कलर है वो व्हाइट हो जाता है, तो इसे कोरल ब्लीचिंग कहा जाता है। काफी लंबे समय से मास ब्लीचिंग रिकॉर्ड की जा रही है और ये 2022 में हाल फिलहाल में ब्लीचिंग देखी गई, जहां पे एल्गीज खत्म हो गए और कोरल्स व्हाइट कलर में कन्वर्ट हो गए।
इंपॉर्टेंस कोरल्स का क्या होता है? ये सी फ्लोर का केवल वन परसेंट कवर करते हैं, लेकिन मरीन डाइवर्स बायोडाइवर्सिटी का 25 परसेंट कवर करते हैं और पूरी दुनिया की इकॉनमी में 2.7 ट्रिलियन कंट्रीब्यूट करते हैं। भारत में चार लोकेशंस पे आपको मिलेंगे कोरल्स, गोवा के कोस्ट पे, केरला कोस्ट पे, Palk Bay, Gulf of Kutch, Gulf of Mannar, Lakshadweep island और अंडमान निकोबार आइलैंड। क्वेश्चन 2014 का है, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, पूछा गया था कोरल रीफ कहाँ नहीं पाए जाएंगे? अंडमान निकोबार मतलब कहाँ पाए जाएंगे? Andaman Nicobar island, Gulf of Kutch, Gulf of Mannar और सुंदरबन। कोरल्स के बारे में अगर आपको पता हो तो कोरल्स वहीं सर्वाइव कर पाते हैं जहां टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस या 23 डिग्री सेल्सियस के बीच में हो, मॉडरेट लेवल ऑफ टेम्परेचर हो, पानी साफ हो ताकि सनरेज जा सकें और जो एल्गीज हैं वो खाना बना सकें। हमें पता है सुंदरबन में गंगा और ब्रह्मपुत्रा का डेल्टा है, तो वहाँ तो बहुत ज़्यादा सेडिमेंट्स जाते हैं, मिट्टी जाती है, तो कोरल्स वहाँ पे कहाँ होंगे? सुंदरबन के एरिया में कोरल्स नहीं होते, बल्कि स्पेसिफिक टाइप ऑफ इकोसिस्टम होता है जिसे कहा जाता है मैंग्रोव। ठीक है, तो सुंदरबन नहीं रहेगा, एक दो तीन आंसर हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल India की उड़ान प्रोजेक्ट के बारे में है। India 75 ईयर अपने इंडिपेंडेंस के पूरे करने वाला है और इसे हम बहुत ही ग्रैंड तरीके से सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। तो गूगल इसमें शामिल हो गया है। गूगल आर्ट्स एंड कल्चर, इन्होंने डिसाइड किया है कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के एसोसिएशन के साथ वो एक ऑनलाइन आर्कीव तैयार करेंगे जिसमें वो भारत का जो भी आर्ट एंड कल्चर है उसे इकट्ठा करेंगे। थीम है unwavering and undying spirit of India over these past 75 years, कि जो अटूट India का कल्चर है उसके बारे में वो एक डेटाबेस तैयार करने वाले हैं। ये एक सेंटर पीस होगा जो India की उड़ान नाम से तैयार किया जाएगा। India की रिच कल्चरल डाइवर्सिटी को ये पोर्ट्रे करेगा जी। वहाँ पे कुछ इंडियन हिस्ट्री के रिमार्केबल मोमेंट्स जैसे कि पर्सनैलिटीज, साइंटिफिक और स्पोर्ट्स अचीवमेंट, उन सबको दिखाया जाएगा और वुमेन का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है उसे भी पोर्ट्रे किया जाएगा जो दुनिया को इंस्पायर कर सकती हैं। रिविजन करते हैं। एक्सरसाइज वज्र प्रहार India और फ्रांस के बीच में शुद्ध रूप से गलत है, यह है India और यूएस के बीच में। Great Barrier Reef Atlantic Ocean में, कहां से भाई साहब? ये होगा पैसिफिक में। India की उड़ान प्रोजेक्ट, इसे Google arts and culture implement कर रहा है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की मदद से। That's true. Porcupine strategy ये असिमेट्रिक वॉरफेयर में होता है जहां पे हम फोकस करते हैं सामने वाले की वीकनेस को एक्सप्लॉइट करते हुए अपनी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए। ये तो बिल्कुल सही है। तो हमारा आज का ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। PDF कहाँ मिलेगी पता है ना? यहाँ पर मिल जाएगी ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे। आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी वहां जा सकते हैं। तो जाइए PDF को डाउनलोड करिए और रिविजन करना मत भूलिएगा। That's all for now, thank you very much.